सभी दोस्तों को नमस्कार। Mantra Jadibuti gyan चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये एक नुस्खा बनना है, ये बनना है बवासीर के मस्सों को सुखाने का। तो बवासीर, बहुत से लोग बवासीर के कई दवाइयाँ खाते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होता बवासीर होती क्यों है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको कारण समझना चाहिए कि ये किस कारण से है बवासीर। सबसे पहली बात तो कितनी भी, जितनी भी बीमारियाँ होती हैं, चाहे कब्ज हो, चाहे कब्ज हो या मोटापा हो या भूख ना लगना या गैस की बीमारी हो या गठिया बाई हो, साइटिका हो, मर्दाना कमजोरी हो, धात हो, किसी भी तरह का रोग हो, शुरुआत पेट से होती है। अगर हमारा पेट सही है तो हमें कोई बीमारी नहीं हो सकती। अगर हमारे आंतों की सफाई होती रहेगी समय समय पे तो कोई भी बीमारी नहीं होगी, क्योंकि जब कहीं पे कचरा लंबे समय तक रहेगा तो वहाँ पे इन्फेक्शन फैलेगा, वहाँ पे कीड़े मकोड़े होंगे। हमारे शरीर में गुड बैक्टीरिया भी होते हैं, बैड बैक्टीरिया भी होते हैं। तो गुड बैक्टीरिया जो है हमारे, हमको बीमारी से लड़ने की ताकत देते हैं। लेकिन जो अब जैसे आंतों में लोगों के मल सड़ रहा है, आजकल लोग उल्टा सीधा खा रहे हैं, खाने का कोई समय नहीं, कोई नियम नहीं, ऐसी चीज़ें खा रहे हैं जिनमें खुद नहीं जान हो, जिनमें खुद नहीं कोई रस हो, तो वो आपके शरीर में क्या ताकत बनाएगी और क्या देगी। अब रूखी सूखी चीज़ें खा रहे हैं, पास्ता चाउमीन, तो रूखी सूखी चीज़ें खाएंगे तो मल भी तो सूखेगा अंदर ना, चिपक कर सड़ेगा, खाना नहीं हजम होगा, रस नहीं बनेगा और फाइबर ठीक प्रकार से हमारे शरीर में फाइबर की मात्रा नहीं होगी, पानी की कमी रहेगी, क्योंकि ज़्यादातर फास्ट फूड जो है हमारे किडनी, आंत, इन सब पे दिक्कत करती है, ठीक है। जब वो कब्ज़ लंबे समय तक होती तो कब्ज़ होने के बाद धीरे धीरे जब आंतों में हमारे खुश्की सूखापन आ जाता है, पानी कम पीते हैं तो जब सूखापन आता है तो मल सूखने लगता है, टाइट होने लगता है, कड़ा हो जाता है मल। अब उसमें क्या है रोगी की, क्योंकि आंतों में जो खाने को रस बनाना चाहिए, जो जो खाने का रस बनाता है, वो रस पूरी तरीके से जब नहीं बन पाता है तो आंतों की क्षमता जो होती है, जो वेस्ट मटेरियल है मल द्वार के द्वारा जो है निकल जाता है। जो हमारे शरीर में पोषक तत्व चाहिए वो आंतें जहाँ जहाँ से खींचना है वहाँ वहाँ पर पहुँचा देती हैं। और लीवर फिर <clears throat> अपना जो है खून बनाना, लीवर कई काम करता है हमारे शरीर में। तो जब ये सब फंक्शन, ये सब सिस्टम जब गड़बड़ होते हैं तो हमारे पूरे शरीर का सिस्टम गड़बड़ होता है। जब शरीर का सिस्टम गड़बड़ होगा तो दुनिया भर की बीमारी होगी। लोग बीमारी के कारण को नहीं ठीक करते हैं। अगर बता दिया सर दर्द है तो सर दर्द किस कारण से है वो नहीं ठीक करेंगे। बहुत से रोगियों को सीने में दर्द की प्रॉब्लम हुई, उन्होंने कई दवा खाया, पता नहीं क्या खाया, हमने उनको गैस का चूरन दे दिया, वो ठीक हो गए। तो बीमारी को समझिए, जब वो मल हमारा कड़ा होने लगता है और आंतों को धक्का देने की क्षमता ख़त्म हो जाती है, मतलब कमज़ोरी, जब आंतों में कमज़ोरी आती है तो मल जैसे हम जो प्रेशर जो हमारे अंदर सुबह जब बनता है कि मल जो वेस्ट मटेरियल है, मल हमारा जो है निकल जाए, तो वो आंतों के अंदर इतनी ताकत फिर नहीं बचती। आंतें जब कमज़ोर हो जाती है तो फिर लोग ज़ोर लगाकर मल का त्याग करते हैं, ठीक है। तो माइंड में हमारे फिर एक ये भी बैठ जाता है, क्योंकि किसी कार्य को रोज़ करते करते हमारा एक दिमाग भी जो है उसको एक्सेप्ट कर लेता है कि हमको जब इसी तरीके से हम करेंगे तभी हमारा काम होगा। और बल्कि पेट इस तरीके से साफ़ होना चाहिए, आप सुबह उठें, आपको प्रेशर आया और गुनगुना पानी पीना चाहिए। मौसम के हिसाब से गर्मियों में तांबे के लोटे में पानी पीना चाहिए, सादा पानी रात का, रात में पानी डाला हुआ। तो ये सब चीज़ों का नियम का पालन लोग नहीं करते हैं, इसीलिए बीमार होते हैं। जब हम सुबह पानी पीते हैं, जब हमारे आंतों में पानी जाता है, क्योंकि सत्तर परसेंट हमारे शरीर पानी है, जब पानी की ही कमी होगी तो भी कई बीमारियाँ होंगी। जब हमारे शरीर में चिकनाई भी कम होगी तो भी बीमारी होगी। अब गैस जब बात बढ़ जाता है शरीर में तो घुटनों में दर्द होने लगता है, ग्रीस सूख जाती है घुटनों की, तो कई बीमारियाँ होती हैं। <coughs> तो जब धक्का देने की क्षमता कम हो जाती है, जब वो जोर लगाकर बंदा करता है तो गुदा द्वार के अंदर की जो मांसपेशियाँ हैं वो कमज़ोर होने लगती हैं और रोज़ जोर लगाते लगाते मांसपेशियाँ वही जो है बाहर की ओर आने लगती हैं। और यहाँ तक कि किसी किसी का मल इतना सूखा होता है, कड़ा हो जाता है, इतनी खुश्की आ जाती है। पानी कुछ लोग होते हैं कि दिन भर में खाली बताते हैं एक ही गिलास पीते हैं और फास्ट फूड खाते रहते हैं, जो मिला वो खाते रहते हैं। तो अब वो सड़ेगा ही। तो जब नहीं पूरी तरीके से पेट साफ होगा, जोर लगाएंगे मल त्याग करने के लिए, तो धीरे धीरे गुदा द्वार की मांसपेशियाँ बाहर आने लगती हैं। और फिर उसी में जब समस्या पुरानी हो जाती है, इंसान ध्यान नहीं देता है, बहुत ज़्यादा खुश्की आने के बाद फिर अंदर की रूखी, जैसे ठंडियों में हमारी त्वचा जो है फट जाती है रूखी सूखी होने की वजह से, वैसे ही हमारे आंतों का सिस्टम है। आंतों में अंदर ज़्यादा मल सूखने की वजह से फिर ज़्यादा जोर लगाते लगाते अंदर की जो गुदा द्वार के अंदर की जो भीतरी मांसपेशियां हैं वो बहुत कमज़ोर होती हैं, तो वो फट जाती हैं। अब वो फटने के बाद ब्लड आने लगता है तो उसको कह देते हैं खूनी बवासीर है। और फिर वही मांस जो है धीरे धीरे बाहर की ओर आ जाता है, फिर वो अंदर की ओर नहीं जाता क्योंकि रोज़ मल त्याग किया जा रहा है जोर लगाकर, फिर वही मस्से का रूप ले लेते हैं। अब एलोपैथ में उन्होंने काट दिया और कहते हैं जाओ ठीक हो गए, लेकिन आपने अपने कब्ज का इलाज नहीं किया, अपने सिस्टम को आपने ठीक नहीं किया, पेट के सिस्टम को। तो जब तक आपका पेट नहीं सही होगा तब तक आप नहीं सही होंगे, ठीक है। तो पाइल्स मेन पेट की बीमारी से ही और पाइल्स की कमी से भी कई लोगों को टाइमिंग की कमी होती है। ऐसे रोगियों को बवासीर की वजह से भी टाइमिंग की कमी होती है, वो दवा खाते रहते हैं। बवासीर के रोगी को अगर हम मुगल्लिस नुस्खा दे देंगे वीर्य गाढ़ा करने का, तो मल भी गाढ़ा हो जाएगा, और जब मल गाढ़ा होगा तो बवासीर की दिक्कत और बढ़ जाएगी। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। तो उसी के लिए एक नुस्खा भी मैं बता रहा हूँ पाइल्स का। सबसे पहली बात तो मैंने जो पेट साफ़ करने के लिए कई चूरन के नुस्खे बताए हैं, आप उसको ज़रूर, पाइल्स की दवा भी अगर खा रहे हैं तो उसके साथ आप ज़रूर वो चूरन रात में सोते समय खा लें ताकि पेट आपका साफ़ रहे। और छः महीने में एक बार जुलाब ज़रूर लगाया करें, ऐसी दवा खा लिया करें या या त्रिफला ही खा लिया करें छः महीने में एक बार दस पंद्रह दिन तक के लिए कि आपका पेट साफ़ रहे। जब पेट साफ़ होगा तो कोई बीमारी नहीं होगी। शंख प्रक्षालन अगर हो सके तो गर्मियों में शंख प्रक्षालन कर लिया करें, बहुत ही बेहतर चीज़ है वो। शंख प्रक्षालन से कई बीमारियाँ ख़त्म हो जाती हैं हमारे शरीर की। तो अब बवासीर का नुस्खा नोट करें। इसमें खूनी बवासीर, बादी बवासीर सब पे काम करेगा। आपको नरकचूर ले लेना है, जैसे सौ ग्राम नरकचूर है तो उसमें चार सौ ग्राम मूली का रस डाल देना है आपको। चार सौ ग्राम मूली का रस घड़े में रखकर डाल देना है। पूरी तरीके से जब रस सूख जाए तो उसको निकाल लेना है नरकचूर को। नरकचूर को पीस कर बारीक पाउडर बना लेना है। उसमें हरण, बहेड़ा पचास पचास ग्राम डाल लेना है, ठीक है। और नीम की नीम की गुठली सौ ग्राम और रसोत जो आती है, रसोत रसोत शुद्ध की हुई बढ़िया क्वालिटी की पचास ग्राम, गोरखमुंडी सौ ग्राम, शुद्ध किया हुआ कलमी सोरा पचास ग्राम। अगर कब्ज बहुत ज़्यादा है तो सनाई की पत्ती डाल लें, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। आप इतनी चीज़ें डालकर, और बहुत ज़्यादा अगर वो इन्फेक्शन है, खून बहुत ज़्यादा आता है, तो आप इसमें अर्जुन का छाल डाल लें, बीस ग्राम अर्जुन के छाल का पाउडर डाल लें। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद सुबह शाम गुनगुने पानी से एक एक चम्मच पाउडर लेना है खाली पेट, और पेट का ध्यान ज़रूर देना है। अगर इसी से वैसे पेट साफ़ होने लगे कि ज़्यादा कब्ज है तो हमने कई चूरन के नुस्खे बताए हैं, पीछे से आप जो है चूरन का नुस्खा ले लें। और ये वही नुस्खा मैं बवा बवासीर का बना रहा हूँ, मस्सों का, जो मैंने कई बार बताया है, एक बार ग्रुप में मैं बता भी चुका हूँ। इसको बस मैं थोड़ा अक्सीरी तरीके से बनाने जा रहा हूँ बस। तो दोस्तों नुस्खे बनाएं और लाभ उठाएं, और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।